पूरे देश में मुस्लिम समुदाय का पर्व जश्न ईद मिलादुन्नबी यानी कि पैगंबर हुजूर मोहम्मद साहब की योम पैदाइश बहुत ही हर्षोल्लास और अकीदत के साथ मनाई जा रही है। वहीं हुजूर साहब की योम पैदाइश के मौके पर नगर की मस्जिदों और नगर को सजाया जा रहा है। जगह-जगह लंगर आम भी किया जा रहा है। इसी के चलते लखीमपुर खीरी जिले के तहसील पलिया में भी कोविड 19 को ध्यान में रखते हुए पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब की योम पैदाइश बहुत ही धूमधाम और अकीदत के साथ मनाई गई। इस मौके पर मुस्लिम समुदाय के लोगों के द्वारा मस्जिदों और अपने घरों को रंग बिरंगी बिजली की झालरों से सजाया गया। यही नहीं, पूरे नगर में जगह-जगह सड़कों पर मुस्लिम युवाओं के द्वारा सुंदर सुंदर गेट भी बनाए, जिन्हें बिजली की झालरों से रोशन किया गया। साथ ही जगह-जगह लगरे आम भी किया गया, जिसमें कई युवाओं के द्वारा खीर बांटी गई तो कहीं चाय। इस मौके पर रजा मस्जिद के मौलाना महमूद रजा ने बातचीत में बताया कि कोविड 19 को ध्यान में रखते हुए सरकार की गाइडलाइन के अनुसार ही हुजूर साहब की योम पैदाइश मनाई जा रही है। वहीं इस मौके पर हर साल निकाले जाने वाला जुलूस मोहम्मदी भी नहीं निकाला जाएगा।
आज हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश की रात है और कल का दिन हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन है। मगर माहौल को ध्यान रखते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का ख़याल रखा जा रहा है भरपूर, और रोशनी तो हुई है हर जगह, मगर लोग दूरी से खड़े होकर के रोशनी को देख रहे हैं। पूरे शहर को सजाया गया है और हमारी मस्जिद को भी सजाया गया है और हर जगह रोशनी भी हुई है। सरकार का जो हुक्म है उसी हिसाब से रोशनी तो की गई है, लेकिन कल जुलूस नहीं निकाला जाएगा कि उसमें भीड़ ज़्यादा हो सकती थी। इसलिए सरकार का ख्याल रखते हुए हम सारी बातों को ध्यान में रखते हुए हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का पैदाइश का दिन मना रहे हैं और इंशाअल्लाह इसी तरह से हम सोशल डिस्टेंसिंग से हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का यौम पैदाइश मनाएंगे और इसमें जुलूस नहीं निकाला जाएगा।